गुफ्तकू में आप सबका स्वागत है आज मैं हमारे हर्याना के मुख मंत्री मनोरला खतर जी कल समालका के पास एक वर्करों की मीटिंग में भाशन दे रहे थे जिसमें उन्होंने कुछ ऐसे लख्श इस्तमाल कर दिये जिसकी चर्चा सारे हर्याना में हो रही है बलके विपक्षी दल जो है वो काफी मुखर होके उसका क्रिटिसिजम कर रहे है मुख मंत्री जी ने वर्करों को अड्रेस करते हुए ये कहा कि पार्लिमेंट और विधान सबा की एलेक्शन आगे आने वाली है और उससे पहले हर्याना में जितने भी नगर निगम है उनकी एलेक्शन पूर्ण कर दी जाएगी इससे आगे उन्होंने ये कहा कि वर्कर्स को इस एलेक्शन में और अगली एलेक्शन के लिए तैयारी कर लेनी चाहिए क्योंकि ये मौसम धरने देने का सीजन है जब भी कभी एलेक्शन होती है तो धरने और एजिटेशन शुरू हो जाती है लेकिन उसका मुकाबला करने के लिए हमारी फौज भी तैयार है स्वाल ये है कि अगर यहां तक भी रह जाता हलांके ये फौज नहीं है ये कोई युद नहीं है ये तो डेमोक्रेटिक एक प्रॉसेस है कि अलेक्शन होनी है वरकर्स अपनी अपनी पार्टी द्वारा किये गए कारे जो है वो वोटर्स को पबलिक को बता सकते हैं उसके लिए अपनी मीटिंग्स कर सकते हैं रैलेज कर सकते हैं और जो भी इस्तमाल किया वहां तक कोई ऐसी बात नहीं थी लेकिन मुक्मंत्री ने जो आगे कहा उसका काफी विरूद हो रहा है और वो मैं पूरी तरह से पढ़के बताना चाहूंगा कि मुक्मंत्री जी ने क्या कहा उन्होंने कहा कि आपोजीशन वाले दुष्ट पर चार करेंगे और जो हमारे काम हुए हैं या होने जा रहे हैं काम का विरूद करें तो उनको समझाओ वर्टकर्ट को वो कह रहे हैं समझाओ ना समझें तो अलग तरीके से समझाएंगे आगे और कहा उन्होंने लक्ष सामने है उसे पूरा करने को साम धाम धंड वेद सब लगा देंगे अब ये आपोजिशन के लोग ये पूछ रहे हैं कि ये जो फोज है क्या ये फोज अलग तरीके से समझाएगी ये अलग तरीका कुम सा है क्या ये वही तरीका है जिसमें अभी हाल ही में राजस्तान के दो बंदों को जला दिया गया ये अलगा कि वो गाय की तसक्री कर रहे थे क्या ये तरीका है लोगों को समझाने का जो इनकी वैसे बात ना माने तो ये एक बहुत गलत तरीका है इसकी भर्चना होनी चाहिए चाहे मुकमंतरी ने ये बात अपने वर्करों को तैयार रहने के लिए और उनमे अनर्जी डालने के लिए ही कही होगी लेकिन दूसरी तरफ जो बीजे पी के नेताओं में आफ़स में डिफरेंसिस हैं वो भी कल खुल के सामने आगए के मुकमंतरी जब तक मीटिंग के स्थल्ट में रहे तब तक हर्याना के एक और जजग नेता कैप्टन इंदर जी सिंग जी जो यूनियन मिनिस्टर भी हैं वो तब तक उस थल पे नहीं गए जब तक मुकमंतरी वहां से चले नहीं गए राव साब वहां पूने एक बज़े के करीब पहुंचे और मीटिंग स्थल्ट से तक्रीबन पांच सो मीटर पर ही बैठ गए इसी अपने वर्कर के हाँ वहां से उठे तो रेस्टरेंट में चले गए इस इंतजार में के मुकमंतरी जाएंगे तब वो स्थल में जाएंगे जब मुकमंतरी गए तो तब राव साब वहां पहुंचे तो उन्होंने अपने मन की बात करी पी धनकर जी बीजे पी के स्टेट प्रेजडेंट भी हैं वो भी वहां थे तो ये सारा जो भी है ड्रामा वर्कर्स ने भी देखा और बीजे पी के प्रेजडेंट ने भी देखा किस परकार उनी के यूनियन मुनिस्टर मुकमंतरी से अपने आपको अलग रख रहे हैं ये अब खुल के सामने आ रही है कि जो राव बेल्ट है गुरगाओं से आगे रिवाड़ी बगेरा एरिया जिसमें राव इंदर जी सिंग्ग का अपने पिता के समय से राव बरिंदर सिंग्ग जो कभी हर्याना के मुकमंतरी भी रहे थे उनकी वज़ा से जो इनका होल्ड है वहां राव साब अपना पूरा प्यालिजिये के पुलिटिकल बेनिफिट लेना चाहते हैं पिशली बार भी उन्होंने अपनी बेटी को मेबरा पार्लिमेंट की टिगट दिलवाने के लिए पोशिश की थी जो पूरी नहीं हो सकी थी लेकिन इस बार उनकी बेटी ने एलान ही कर दिया है वो अलेक्शन लड़ेगी तो ये चीजें भी पॉब्लिक में जो हैं वो बीजे पी की यूनिटी के उपर पुस्चन मार्क कर रही हैं आगे देखते हैं इसका कितना पॉजिटिव और कितना नेगेटिव वरकर्स के उपर और पॉब्लिक के उपर असर रहेगा लेकिन जो भी हो इतना जरूर है कि पॉब्लिक ये चाहेगी कि मुख मंतरी बोलते समय कुछ ऐसे लफजों का इस्तमाल ना करें जो के डेमोक्रेटिक ना हो आज इतना ही आप सब कतने वाद